तो ये देखो प्यारे बच्चों, अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है, पहले क्वेश्चन अच्छे से यहाँ से पढ़ो। अगर अपने पास जो है एक speed of light in a medium, दो मीडियम है M1 M2, उसमें लाइट की स्पीड दी हुई है रिस्पेक्टिवली। अब कहता है कि लाइट इंटर करती मीडियम वन से medium two of angle of incidence I, if the ray suffer total internal reflection value of I, मतलब अगर यहाँ पे टी आई आर होता है तो आई कितना होना चाहिए टी आई आर होने के लिए। तो हम सबको पता है, देखो अगर इस क्वेश्चन को करना है तो टी आई आर होने के लिए जो सबसे बड़ी कंडीशन है वो ये है कि लाइट रे डेंसरर से रेयरर में जाना चाहिए, ठीक ना, समझ में आ रहा। लाइट रे को डेंसरर से अगर रेयरर में जाना चाहिए तो सबसे पहले मैं इसका डायग्राम बनाता हूँ। तो अगर ये अपने पास एक मीडियम है जो कि मैं डेंसरर मीडियम इसको कंसीडर कर लेता हूँ और मान लेता हूँ ये जो मीडियम वन है इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है और ये डेंसरर मीडियम है, और इधर जो है वो मीडियम टू है जिसकी रिफ्रैक्टिव म्यू टू है, mu two is less than mu one, तो ये मीडियम टू है। अब एक लाइट रे इस मीडियम से जा रही है और उसका हमें टी आई आर कराना है। तो अगर मुझे टी आई आर इसका कराना है तो टी आई आर होने के लिए ये लाइट रे इसको यहाँ से डेंसरर से रेयरर में जाना होगा और टी आई आर होने के लिए कम से कम इंटरफेस से होके गुजरना होगा, ऐसे इसे सीधी जाना होगा, इंटरफेस से ऐसे जाना होगा। और अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस इससे ज़्यादा हुआ, क्रिटिकल एंगल, इसको बोलते हैं क्रिटिकल एंगल आईसी, अगर इससे ज़्यादा हुआ, थोड़ा सा इस रे को इधर मैं घुमा दूं तो टी आई आर हो जाता है, वापस इधर आ जाती है। और अगर इससे कम हुआ, एंगल ऑफ इंसिडेंस इससे कम हुआ तो न तो टी आई आर होगा, वो रिफ्रैक्शन हो जाएगा, ऐसे लाइट रे चली जाएगी, ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ पे टी आई आर होने का जो कंडीशन है, angle of incidence must be greater than angle of incidence, यहाँ से angle of incidence I must be greater than critical angle, ठीक है। तो यहाँ से तुम अगर देखोगे तो क्रिटिकल एंगल से अधिक होना चाहिए, ठीक है ना। तो वो कंडीशन मैं लगा देता हूँ और उसी को मैं सॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे सबसे पहले म्यू वन म्यू टू में mu one mu two calculate करते हैं। तो mu one is equal to यहाँ से C by V one, C is equal to three into ten की पावर एट, और लाइट की स्पीड पहले वाले मीडियम में थी वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर एट, टेन की पावर एट, टेन की पावर, और टेन से मल्टीप्लाई कर टू आ जाएगा। उसी तरह से म्यू टू की जो वैल्यू आ जाएगी, म्यू टू कितना आ जाएगा, तो म्यू टू आ जाएगा थ्री इंटू टेन की power eight C by B, कितनी स्पीड है टू इंटू टेन की पावर एट, तो आ जाएगा वन पॉइंट फाइव। तो ये जो डेंसरर वाला म्यू वन है, म्यू वन की वैल्यू आ गई टू और यहाँ से म्यू टू की वैल्यू आ गई वन पॉइंट फाइव। तो ये अपने को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेशन हो गया स्पीड से। अब यहाँ पे टी आई आर होने के लिए angle of incidence must be greater than at least equal to critical angle, मतलब sine I must be greater than at equal to sine यहाँ से आई सी। तो अब तुम्हें दिक्कत क्या है यहाँ पे कि जो क्रिटिकल एंगल है mu one upon mu two, तो वो तुम्हें नहीं पता है, साइन सी की वैल्यू नहीं पता है। तो इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब एक काम करते हैं, जो पॉइंट है पॉइंट पी पे, ठीक है ना, इस वाले कंडीशन में जिस पे क्रिटिकल एंगल बनता है ब्लैक वाली रे के लिए, इस पे जो इंटरफेस से होके जा रही है ये एंगल 90 है और ये एंगल क्रिटिकल एंगल है। तो यहाँ से मैं क्रिटिकल एंगल कैलकुलेट करता हूँ, स्नेल्स लॉ लगा देता हूँ, म्यू आर, ठीक है, स्नेल्स लॉ लगा देता हूँ। तो यहाँ से आ जाएगा mu one multiplied by sine I C is equal to mu two multiplied by यहाँ से साइन 90। तो यहाँ से साइन आई सी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी mu two upon mu one के इक्वल आ जाएगी। तो यहाँ से mu two upon mu one के अगर इक्वल आती है तो यहाँ से sine I, sine I must be greater than यहाँ से सा, आ, हाँ यहाँ से तुम देखोगे साइन आई सी, हाँ साइन आई सी यहाँ से mu two upon mu one के इक्वल आ जाएगी। और जब फर्दर मैं इसको सॉल्व करूँगा तो देख लेते हैं mu two upon mu one यहाँ से कितना आता है। तो यहाँ से must be greater than mu two कितना है, म्यू टू है यहाँ, आ, हाँ म्यू टू है यहाँ, देखो म्यू, म्यू टू है यहाँ वन पॉइंट फाइव और ये है अपना कितना था यहाँ से वन पॉइंट फाइव और दूसरा है यहाँ से टू। तो अगर ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई कर दोगे यहाँ तो ये आ जाएगा fifteen by must be greater than आ जाएगा फिफ्टीन बाई ट्वेंटी, तो ये आ जाएगा थ्री बाई फोर। तो यहाँ से जो साइन आई है must be greater equal to three by four, मतलब angle of incidence must be greater than equal to sine inverse, sine inverse three by four. तो एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है साइन इनवर्स और इसके इक्वल, इससे बराबर या इस, इसके अधिक होना चाहिए, दैट इज यहाँ से सी ऑप्शन अपना करेक्टली यहाँ से मैच कर जाता है, ठीक ना। तो आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। Thank you.